नमस्कार मित्रों, महाकाल न्यूज़ में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं छठ पूजा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आखिर छठ पूजा क्यों किया जाता है, इसके पीछे क्या कारण है, क्या रहस्यमय, क्या पौराणिक कथा है इसके पीछे। आज हम आपको इसी के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों छठ एक पर्व नहीं है, छठ एक महापर्व है जो खासकर उत्तर भारत में मनाए जाते हैं। विशेष करके उत्तर भारत में ही, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, झारखंड हो गया, ऐसा ऐसे ऐसे अलग राज्यों में मनाए जाते हैं। इसके पीछे क्या कारण है आज आपको हम जानकारी देंगे, पूरे ट्यूटोरियल, पूरे ऑल ट्यूटोरियल। दोस्तों हिंदुओं के सबसे बड़े पर्व दीपावली को पर्वों की माला माना जाता है। 5 दिन तक चलने वाले ये पर्व सिर्फ भैया दूज तक ही सीमित नहीं है, बल्कि यह पर्व छठ तक चलता है। उत्तर प्रदेश और ख़ास करके बिहार और झारखंड और भी अलग अलग राज्यों में ये खास पर्व माने जाते हैं। ये पर्व बेहद अहम पर्व है जो पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाता है। छठ केवल एक पर्व नहीं बल्कि महापर्व है जो कुल 4 दिन तक चलता है। नहाय खाए से लेकर उगते हुए भगवान सूर्य को अर्घ देने तक चलने वाले इस पर्व का अपना एक ऐतिहासिक महत्व है। छठ पर्व कैसे शुरू हुआ, इसके पीछे कोई ऐतिहासिक कहानी प्रचलित है। पुराण में छठ पूजा के पीछे की कहानी राजा प्रियंवद को लेकर है। कहते हैं कि राजा प्रियंवद का कोई संतान नहीं थी। तब महर्षि कश्यप ने पुत्र की प्राप्ति के लिए यज्ञ कराकर प्रियंवद की पत्नी मालिनी को आहुति के लिए बनाई गई खीर दी। इससे उन्हें पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन वो मरा हुआ पैदा हुआ। दोस्तों प्रियंवद पुत्र को लेकर शमशान गए और पुत्र वियोग में प्राण त्यागने लगे। उसी वक्त भगवान की मानस पुत्री देवसेना प्रकट हुई और उन्होंने राजा से कहा कि क्योंकि वो सृष्टि की मूल प्रवृत्ति के छठे अंश से उत्पन्न हुई है, इसी कारण वो षष्ठी कहलाती है। उन्होंने राजा को उनकी पूजा करने और दूसरों को पूजा करने के लिए प्रेरित करने को कहा। राजा प्रियंवद ने पुत्र इच्छा के कारण देवी षष्ठी की व्रत किया और उन्हें पुत्र की प्राप्ति हुई। कहते हैं कि ये पूजा कार्तिक शुक्ल षष्ठी को हुई थी और तभी से छठ पूजा होती है। इस कथा के अलावा एक कथा राम सीता जी से भी जुड़ी हुई है। पौराणिक कथाओं के मुताबिक जब राम सीता 14 वर्ष के वनवास के बाद अयोध्या लौट रहे थे तो रावण वध के पाप से मुक्त होने के लिए उन्होंने ऋषि मुनियों के आदेश पर राजसूय यज्ञ करने का फैसला लिया। पूजा के लिए उन्होंने मुगदल ऋषि को आमंत्रित किया। मुगदल ऋषि ने मां सीता पर गंगा जल छिड़क कर पवित्र किया और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को सूर्यदेव की उपासना करने का आदेश दिया, जिसे सीता जी ने मुगदल ऋषि के आश्रम में रहकर 6 दिनों तक सूर्यदेव भगवान की पूजा की थी।
एक मान्यता के अनुसार छठ पर्व की शुरुआत महाभारत काल में हुई थी। इसकी शुरुआत सबसे पहले सूर्यपुत्र कर्ण ने शुरू की। पूजा करने की जो कर्ण थे, कर्ण ने सबसे पहले पूजा की थी। हाँ, कर्ण भगवान सूर्य के परम भक्त थे और वो रोज घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ्य देते थे। सूर्य की कृपा से ही वह महान योद्धा बने। आज भी छठ में अर्घ्य दान की यही परंपरा प्रचलित है। छठ पर्व के बारे में एक कथा और भी है। इस कथा के मुताबिक जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए, तब द्रौपदी ने छठ व्रत रखा था। इस व्रत में से उनकी मनोकामना पूर्ण हुई थी और पांडवों को अपना राजपाट वापस मिल गया था। लोक परंपरा के मुताबिक सूर्यदेव और छठी मैया का संबंध भाई बहन का है, इसीलिए छठ के मौके पर सूर्य की आराधना फलदायी मानी जाती है। तो दोस्तों, छठ पूजा के बारे में कुछ ऐसे ही जानकारी इस प्रकार थी। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको जानकारी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर रुकना नहीं चाहिए। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग इस वीडियो का आनंद उठा सकें। और अगर आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही आपको मिलेगा एक घंटा का आइकॉन, और घंटा का आइकॉन दबा लीजिए जिससे आप हमारे एक भी वीडियो को मिस ना करें। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।